Friends, आप लोग कैसे एक बार कमेंट करना। आज की वीडियो में मैंने ये बताया आप लोगों को कि अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो यूट्यूबर के लिए एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है। जैसे कि लाइक इसमें आप लोग को बताना चाहता हूँ, अगर आप लोगों ने कोई वीडियो अपलोड करी अपने यूट्यूब चैनल पे तो आप लोग सोचते होंगे कि एक ही वीडियो या एक लिंक में सभी लोगों तक पहुँचा दूँ, सौ लोगों तक, दो सौ लोगों तक एक ही बार में पहुँचा दूँ, बार बार भेजने की दिक्कत ना हो। तो उसके लिए आप लोग को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मैं आप लोग को बताता हूँ। आप लोग को व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, डॉट पे क्लिक करना है, थ्री डॉट पे जैसे आप क्लिक करेंगे न्यू ब्रॉडकास्ट के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। न्यू ब्रॉडकास्ट ये व्हाट्सएप का काफ़ी धमाकेदार फीचर है, इसको अगर आप लोग इस्तेमाल करते हैं तो आप लोग डेफिनेटली यूट्यूब चैनल आप लोग का कम समय में बहुत ही जल्दी ग्रो कर जाएगा। अब मैं आप लोग को बताता हूँ, सपोज़ करो मैं यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे आप लोग को एक आध लोग को मैं लेके दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक दो तीन लोगों को मैंने ले लिया, चार लोग को ले लिया, ठीक है। आप दो सौ छप्पन लोगों को सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपके मतलब कि जिन जिन लोगों को आप वीडियो पहुंचाना चाहते हैं। अब आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप एरो के ऊपर क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे जो भी आपका सेंटेंस है या जो भी आपने लिंक कॉपी किया है, ठीक है, लिंक कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली मैं बताता हूँ। आपने जो लिंक कॉपी किया आपको वहाँ पे भेज देना है। अब ये क्या होगा, ये भेज चुका है, चारों लोगों के पास पहुँच गया है, ठीक है, ये चारों लोगों के पास पहुँच गया है। अब मैं आप लोग को बताता हूँ कि चारों लोग इस ग्रुप में मैसेज नहीं करेंगे, ठीक है। वो लोग अलग-अलग से मैसेज आपको करेंगे, रिप्लाई देंगे कि आपकी वीडियो अच्छी लगी या जैसा भी लगा, रिस्पॉन्स आपको बाद में अलग से देंगे। तो इस ग्रुप से आप लोग को कोई मतलब नहीं। अगर आप कोई भी फिर वीडियो अपलोड करते हैं तो इस तरीके से फिर भेजेंगे तो सभी लोग तक वीडियो पहुंच जाएगी एक ही बार में, ठीक है, एक ही लिंक से। और होगा क्या, ब्रॉडकास्ट से आप भेजेंगे तो सभी लोगों तक एक ही बार में पहुंच जाएगी। उसके बाद बात क्या करते हैं, उसके बाद ये है, जैसे कि मैं आप लोग को बताता हूँ, ठीक है। सपोज करो आपको ये ब्रॉडकास्ट मतलब कि और लोगों को जोड़ना है, अभी चार लोग जुड़े हैं तो ये सिंपल सा यहाँ पे है एडिट रिसिप्ट लिखा है, इसके ऊपर आप क्लिक करके और लोगों को जोड़ सकते हैं। जिन लोग को हटाना चाहते हैं कट्टम पे निशान क्लिक करेंगे वो हट जाएंगे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सिंपली आप यहाँ पे नाम भी इसका रख सकते हैं, ब्रॉडकास्ट का नाम रख सकते हैं और यहाँ पे फ़ोटो भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद एक ऑप्शन मैं आप लोग को और बता दूं, अगर आप लोग चाहते हो कि ये ब्रॉडकास्ट डिलीट हो जाए तो डिलीट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डिलीट ब्रॉडकास्ट लिखा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको डिलीट के ऊपर क्लिक कर देना है। जो भी आपने ब्रॉडकास्ट बनाया था वो हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा और आप फिर से दोबारा बना सकते हैं इसी तरीके से, बिल्कुल ईजी वे में। तो I hope ये वीडियो आप लोग को पसंद आई हो, पसंद आई तो लाइक वाइक करिए। और जो भी नया यूट्यूबर हैं या जितने भी लोगों ने नया चैनल खोला है, तो मेरे जैसा नया चैनल जिन्होंने भी खोला है तो उन लोगों तक ये वीडियो आप लोग पहुंचा दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना। Okay friends, take care, bye bye.